नंबर एक, धूप सेकें। सुबह की धूप बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इससे शरीर को भरपूर मात्रा में विटामिन डी मिलता है, जो हड्डियों की मज़बूत बनाता है। इसके अलावा धूप सेकने से कई तरह की स्किन समस्याएँ भी दूर रहती हैं। और तो और सुकून भरी नींद के लिए भी धूप का सेवन ज़रूरी माना गया है, क्योंकि इससे शरीर में मेलाटोनिन हार्मोन पैदा होता है, जो अच्छी नींद के लिए ज़रूरी माना गया है। और थोड़ी देर धूप में बैठने से स्ट्रेस भी दूर होता है। नंबर दो, रोज़ाना वर्कआउट करें। रोज़ाना 20 से 30 मिनट का समय ज़रूर निकालें वर्कआउट करने के लिए। यकीन मानिए, इससे आप न सिर्फ़ बॉडी को फिट रख सकते हैं, बल्कि अपनी उम्र के भी कई साल बढ़ा सकते हैं। वर्कआउट का मतलब जिम जाकर घंटों पसीना बहाना नहीं होता, बल्कि घर के नॉर्मल कामकाज से भी आसानी से खुद को फिट रखा जा सकता।
बुढ़ापा जल्दी आता है इन छह कारणों से। नंबर एक, बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी पीना। कई लोग यह मानते हैं कि अधिक मात्रा में पानी पीने से व्यक्ति स्वस्थ रहता है, लेकिन वो लोग यह नहीं जानते हैं कि किडनी को उतना ही अधिक कार्य भी करना होगा। आयुर्वेद के अनुसार बहुत अधिक मात्रा में पानी पीने से व्यक्ति में जल्दी बुढ़ापा आता है। नंबर दो, दिन में सोना और रात में जागना। प्राकृतिक ने हमारे शरीर में एक घड़ी फिट कर दी है। प्राचीन काल में मनुष्य उस घड़ी के अनुसार ही सो जाता था और प्रातः काल जल्दी उठ जाता था। कहते हैं कि जो रात को जल्दी सोए और सुबह को जल्दी जागे, उस बच्चे का दूर दूर तक दुनिया का दुख भागे। नंबर तीन, भारी यानी गरिष्ठ भोजन करना। गरिष्ठ भोजन को पचाने के लिए आंतों को अतिरिक्त श्रम करना पड़ता है, जो काम दांत नहीं कर।
अमीर बनने के सात नियम। अब मैं आपको बताऊँगी कि अमीर कैसे बने और अमीर बनने के सात नियम कौन-कौन से हैं। अमीर कैसे बने? दुनिया में हर इंसान दौलतमंद बनना चाहता है, लेकिन केवल एक परसेंट से कम लोग कर पाते हैं। जिस प्रकार हर काम को करने के कुछ नियम तथा तरीके होते हैं, उसी प्रकार दौलतमंद बनने के लिए कुछ नियम होते हैं। आगे आपको अमीर बनने के सात नियमों के बारे में जानकारी दी गई है। आप अपने आप को इन नियमों पर जांचिए कि आप कितने नियमों को फॉलो करते हैं। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो इन नियमों को फॉलो करते हैं। पहला नियम, अपनी आमदनी का कम से कम 10% हिस्सा बचाएँ। आपने सुना होगा कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। यह वह पहला कदम है जो आपको अमीर बनाएगा। आज तक जितने भी लोग अमीर हुए हैं, उन्होंने इसी नियम का पालन करके अमीरी हासिल की है। नंबर नौ, रात में सोते समय कान में दो या तीन बूंदें सरसों के तेल की डालें। ऐसा करने से कान में जमा हुआ मैल सुबह तक बाहर आ जाएगा। नंबर दस, सुबह खाली पेट अजवाइन का पानी पीने से पेट की चर्बी जल्दी पिघलने लगती है। नंबर ग्यारह, अगर आपको कमजोरी महसूस होने लगे तो दूध में खजूर डालकर पीना शुरू कर दें, इससे जल्दी शरीर में ताकत आने लगेगी। नंबर बारह, अगर आपको अक्सर सिर दर्द की समस्या रहती है तो आप पालक का सेवन न करें। नंबर तेरह, तेज चलने वाले व्यक्ति का शरीर कभी ढीला नहीं पड़ता। नंबर चौदह, मेथी दाने का इस्तेमाल करने से सीने की तकलीफ और बलगम बढ़ने जैसी बीमारियाँ दूर होती हैं। नंबर पंद्रह, अंगूर का जूस पीने से आप वायरस और बैक्टीरिया से सुरक्षित रह सकते हैं। शरीर में खून की कमी यानी एनीमिया की शिकायत होने पर अगर आप अंगूर के जूस का सेवन
आँखों की रोशनी बढ़ाने और चश्मा हटाने के घरेलू उपाय। नंबर एक, आँखों का स्ट्रेस दूर करने के लिए अपनी दोनों हथेलियों को आपस में रगड़ें, जिससे गर्मी पैदा होगी। फिर आँखें बंद करके हथेलियों को आँखों पर रखें। ध्यान रखें, आँखों पर हाथ रखने पर रोशनी बिल्कुल ना आए। दिन में ऐसा तीन से चार बार करें। नंबर दो, आंवले के पानी से आँख धोने से या गुलाब जल डालने से आँखें स्वस्थ रहती हैं। नंबर तीन, आँखों के हर तरह के रोग जैसे पानी का गिरना, आँसू आना, आँखों की दुर्बलता आदि होने पर रात को सात आठ बादाम भिगोकर सुबह पीसकर पानी में मिलाकर पिएँ। नंबर चार, एक लीटर पानी को तावे के जग में रात भर के लिए रख दें और सुबह उठकर इस पानी को पिएँ। तांबे में रखा पानी को पिएँ।
रोजाना में काम आने वाले दादी माँ के घरेलू नुस्खे। नंबर एक, मुँह की बदबू से परेशान हो तो दालचीनी का टुकड़ा मुँह में रखें, मुँह की बदबू तुरंत दूर हो जाती है। नंबर दो, बहती नाक से परेशान हो तो यूकेलिप्टस सफ़ेदे का तेल रुमाल में डालकर सूंघें, आराम मिलेगा। नंबर तीन, कुछ दिनों तक नहाने से पहले रोजाना सिर में प्याज का पेस्ट लगाएँ, बाल सफ़ेद से काले होने लगेंगे। नंबर चार, गले में खराश होने पर सुबह सुबह सौंफ चबाने से बंद गला खुल जाता है। नंबर पाँच, सवेरे भूखे पेट तीन चार अखरोट की गिरियाँ निकालकर कुछ दिन खाने मात्र से ही घुटनों का दर्द समाप्त हो जाता है। नंबर छः, ताज़ा हरा धनिया मसलकर सूंघने से छींकें आना बंद हो जाती हैं।
गुप्त रूप से करें ये नौ काम। नंबर पाँच, घर में पूजा के समय कपूर जलाया जाए तो घर में सदैव खुशहाली बनी रहती है और सभी नकारात्मक ऊर्जाओं का हर्ष होता है। नंबर छः, किसी विशेष काम के लिए घर से बाहर जाएं तो उसे सबसे पहले अपना दाहिना पैर बाहर निकालना चाहिए। दाहिना पैर शुभ माना जाता है और इससे कार्य के सफल होने की संभावना अधिक होती है। नंबर सात, पंचमुखी दीपक को गाय के घी में ही जलाना चाहिए। धार्मिक मान्यता है कि ऐसा करने से घर में बरकत बनी रहती है। इसके अलावा घर का वास्तु दोष भी दूर होता है। नंबर आठ, एक नारियल के ऊपर सिंदूर से तिलक करें और उसे साथ लेकर अपने कार्य पर जाएं और जब कार्य सफल हो जाए तो इस नारियल को गणेश जी के मंदिर में स्थापित कर दें। नंबर नौ, प्रत्येक अमावस्या को रात्रि में पीपल के नीचे शुद्ध घी का दीपक।
ध्यान देने योग्य बातें अपना कीमती समय निकालकर ज़रूर पढ़ें। नंबर एक, जो महिलाएं अपनी पीठ सीधी रखकर बैठती हैं उन्हें कभी भी कमर दर्द नहीं होता और ना ही रीढ़ की हड्डी टेढ़ी होती है। नंबर दो, वॉशरूम के अंदर बोलने से बहरेपन की बीमारी हो जाती है। नंबर तीन, आयुर्वेद के मुताबिक एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच गाय का घी और मिश्री मिलाकर लगातार पीने से मानसिक और दिमागी कमजोरी दूर होती है। नंबर चार, किडनी एक ऐसा अंग है जिस पर पूरे शरीर की सेहत टिकी हुई है। किडनी में कोई प्रॉब्लम होने पर हमें नारियल पानी पीना चाहिए। नारियल पानी किडनी के लिए रामबाण होता है। नंबर पाँच, पत्ता गोभी में दूध के बराबर कैल्शियम होता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत करता है। इस कारण जिन लोगों को दूध पीना पसंद नहीं है उनके लिए यह एक बेहतरीन विकल्प है।
चेहरा गोरा होने के उपाय, दादी माँ के घरेलू नुस्खे। नंबर एक, सबसे पहली बात, दिन में जितना हो सके पानी पिएं। ज़्यादा पानी पीने से चेहरे पर चमक आती है, ये आजमाया हुआ है। नंबर दो, आंवले का मुरब्बा रोज खाने से दो तीन महीने में ही रंग निखरने लगता है। नंबर तीन, चेहरे पर दही का मास्क लगा लें और सूखने के बाद धो लें। दूध और दही चेहरे को गोरा बनाकर कुदरती निखार लाते हैं। नंबर चार, कच्चे आलू को काटकर चेहरे पर मलें। इसे थोड़ी देर बाद हल्के गर्म पानी से धो लें। ऐसा करने से चेहरे के सारे दाग धब्बे साफ हो जाते हैं। नंबर पाँच, टमाटर का टुकड़ा काटकर उससे चेहरे पर हल्के हल्के मसाज करें। चेहरे की सारी गंदगी साफ हो जाएगी, त्वचा भी चमकने लगेगी। नंबर छः, गाजर का जूस आधा गिलास खाली पेट सुबह लेने से एक महीने में रंग निखर।